मंगल शनि का कॉम्बिनेशन देश के अंदर क्या प्रभाव दिखाएगा? क्या यह गोचर जो ट्रांजिट हुआ है देश के अंदर शुभ परिणाम देगा, अशुभ परिणाम देगा? किन लोगों को फायदा होगा, किन लोगों को नुकसान होगा? इस वीडियो में astrological analysis करके मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, क्योंकि मैं political astrology analysis करता हूं और मैंने देखा है, मैं बहुत समय से जो कॉम्बिनेशन होते हैं उसके आधार पर मैंने देखा है कि जब जब इस तरह के कॉम्बिनेशन बनते हैं तो वो राजनीति के लिए बहुत बड़े, मैं कहूंगा कि उलटफेर, बदलाव या फिर उसके अंदर राजनीति को लेकर काफी परेशानियां देखने को मिलती है। और जैसे ही ये कॉम्बिनेशन आया है, आप देखेंगे मंगल शनि के कॉम्बिनेशन आने से, क्योंकि लोकसभा का चुनाव भी उसकी डेट्स आ चुकी हैं और सभी पार्टी अपने अपने ढंग से चुनावी प्रचार में चुनाव को जीतने में लग गई है। लेकिन 10 वर्षों से मोदी जी जिस प्रकार से काम कर रहे थे और उन्होंने अपनी सरकार की छवि को घोटाले मुक्त, रिश्वत मुक्त और अपराध मुक्त बनाए रखने के संकल्प लिए और वो गिनाते भी रहे कि पिछले 10 वर्षों में हमारी सरकार में कोई घोटाला नहीं हुआ। लेकिन जिस प्रकार से अभी हम समाचार पत्रों में सुन रहे हैं, एसबीआई बॉन्ड जो के बारे में काफी चर्चाएं हैं कि जो चंदा लिया गया और जिस प्रकार से देश के अंदर ये मुद्दा मिल गया, विपक्ष इससे पहले मुद्दा विहीन था, इसके आने के बाद देश के अंदर विपक्ष को मुद्दा मिल गया। दूसरी बात, विपक्ष को एक और मुद्दा मिल गया, सीएए। चुनाव से ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इसको लागू कर दिया और गृह मंत्री अमित शाह एनआरसी की बात कर रहे हैं। जिस प्रकार के ये कानून हैं, इनको लेकर कई आंदोलन हुए और काफी समय से सीए की मैं खासतौर से यहां पर बात कर रहा हूं, ये जो राज्य सरकारें हैं, जो भाजपा की जहां सरकार नहीं है, वहां पर इसको वो लागू करने से मना कर रहे हैं। और दोस्तों, जिस प्रकार से चुनाव के बाद ये बहुत बड़ा मुद्दा बनने वाला है, एनआरसी की भी बात की गई है और जिस प्रकार से यह सरकार लगातार ताबड़तोड़ धुआंधार अपने चुनावी वादों को पूरा कर रही है, चाहे वो राम मंदिर का मुद्दा हो, चाहे वो धारा 370 का मुद्दा हो, चाहे तीन तलाक का मुद्दा हो, आप देखेंगे दस वर्षों में जो मोदी जी ने कहा वो तो कर दिया, लेकिन क्या ये मंगल शनि का कॉम्बिनेशन मोदी की राह को आने वाले समय में आसान करेगा या मुश्किल करेगा? दोस्तों, मैं यही कहूंगा कि ये जो चुनाव है भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत मुश्किलों वाला है। आने वाला समय देश के लिए काफी चुनौतीपूर्ण है और आप देखेंगे कि देश के अंदर काफी अप्रिय घटनाएं, दुर्घटनाएं, नेचुरल डिजास्टर, प्राकृतिक आपदाएं होने के योग बनते हैं। दोस्तों, मैं यही कहूंगा कि जब भी इस प्रकार का कॉम्बिनेशन आता है तो पॉलिटिकल लेवल पर क्योंकि मैं political astrologer भी हूँ, कॉरपोरेट astrology भी मैं करता हूँ और मेरा जो अभी तक का अनुभव है, मैं यही कहूँगा कि देश को, देश की जनता को इस समय बहुत ही सोच समझकर अपने अपने लेवल पर देश हित के बारे में सोचना चाहिए। और यदि आप व्यक्तिगत तौर पर सोचते हैं तो अपने निर्णय भी बहुत सोच समझ कर लें। आप जिनके ऊपर ट्रस्ट करते हैं, आप अपने एडवाइजर्स से ट्रस्ट जिनके ऊपर करते हैं उनकी सलाह ले सकते हैं और आप किसी अच्छे Vedic astrologer से भी सलाह लेनी चाहिए, जिससे कि वो आपको गाइड करे कि मंगल शनि का जो कॉम्बिनेशन है, इसके दुष्प्रभाव से आप कैसे बचेंगे। दोस्तों, मंगल शनि का जो कॉम्बिनेशन है, इसका ग्लोबल लेवल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसका वीडियो मैं बहुत ही जल्द लेकर आपसे मिलने वाला हूँ। दोस्तों, यदि ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं। आज के लिए केवल इतना ही। एक नए टॉपिक के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा।